उतार लिए। ये भाई फैक्चुअल जानकारी है सत्तावन की क्रांति के बारे में, कहाँ हुई थी, कैसे हुई थी, किसने भाग लिया था, कौन शहीद हुए थे, अंग्रेजों ने कैसे दबाई थी, किन किन जगह पे हुई, किन किन जगह पे नहीं हुई, ये सारी जानकारियां प्री के अंदर ज्यादातर सवाल इसी मैटर के अंदर से आए। आने को मेंस में भी आ जाए, मेंस में सीधा सीधा पूछ ले कुशाल सिंह चांपावत ने अंग्रेजों के खिलाफ कौन कौन से युद्ध लड़े थे। मेंस में सीधा सीधा क्वेश्चन आए तात्या टोपे की Rajasthan में एक्टिविटीज बताइए, कहाँ आया था, क्या क्या किया था। मेंस में ये क्वेश्चन आ जाएगी Rajasthan में सत्तावन की क्रांति किन किन स्थानों पर हुई थी, उनका विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। नसीराबाद, नीमच आपको सारे बताने पड़ते हैं। या टिपिकल मेंस के जो सवाल होते हैं वो कैसे आते हैं, सुनना देख। दो चीजें, ये अपने जो हिस्ट्री पढ़ रहे हैं ये एंशियंट है, मिडिवल है, मॉडर्न है? मॉडर्न है। मॉडर्न हिस्ट्री जब कभी भी आप किसी की भी पढ़ोगे, वो भले ही अपने Rajasthan की पढ़े, वो भले ही बाद में आप किसकी पढ़ोगे, इंडिया, या वो बाद में पढ़ोगे आप वर्ल्ड, किसी के भी पढ़ो। मॉडर्न इंडिया में या सॉरी मॉडर्न हिस्ट्री में दो प्रकार के सवाल बनते हैं। या तो कोई सवाल होता है कारण, या कोई सवाल होता है परिणाम। परिणाम का दो, या प्रभाव का दो, या महत्व का दो। तीसरा कोई ले दे के एक सवाल बनता है तो वो बनता है प्रकृति या स्वरूप का दो, नेचर का दो। मेंस का जब भी सवाल पूछा जाएगा मॉडर्न से संबंधित, वो बोले इंडियन मॉडर्न हो, वो बोले Rajasthan की मॉडर्न हो, वो बोले वर्ल्ड की मॉडर्न। या तो कारण आएगा, या तो क्वेश्चन आएगा कि इस घटना के कारण बताइए, मतलब कॉजेज बताइए उसके, रीजन बताइए उसके, या आएगा इस घटना के क्या बताइए, परिणाम। परिणाम, प्रभाव, रिजल्ट, इंपैक्ट, कॉन्सिक्वेंस, जो आपसे पूछा जाए वो लिख। जैसे मैं नॉर्मली अपने हिस्ट्री कौन सी क्लास से पढ़ने लग जाते हैं, तीसरी, थर्ड क्लास में एसएसटी लगना शुरू हो जाता है, तीसरी से दसवीं तक पढ़ते हैं हिस्ट्री। जो लोग आर्ट्स ले लेते हैं उनकी ग्यारहवीं बारहवीं के अंदर भी आ जाती है बाद में। आप दसवीं तक भी यदि आपने पढ़ी होगी तो आप थोड़ा सा दिमाग पीछे दौड़ाइए आपने, आपके ज्यादातर सवाल ऐसे थे, असहयोग आंदोलन के कारण बताइए, है, describe causes of non cooperation movement of Gandhi ji. या क्वेश्चन आया करता था पुनर्जागरण के प्रभाव बताइए, रिजल्ट ऑफ रेनेसा, पुनर्जागरण क्या प्रभाव था। क्वेश्चन आता भारत छोड़ो आंदोलन के क्या क्या कारण थे, या क्वेश्चन आया करता 1857 की क्रांति के भारत में क्या प्रभाव हुए। क्वेश्चन आता क्रांतिकारी गतिविधियों के पीछे क्या कारण निहित थे। क्वेश्चन आता सविनय अवज्ञा आंदोलन के भारत में प्रभाव बताइए। आप याद कर लो, इसके अलावा तीसरा सवाल ही नहीं है।
तीसरा ले दे के एक दो जगह कोई सवाल बना होगा तो वो कौन सा बना होगा, नेचर की किस प्रकार का था, थोड़ा वो और बता दो कि है क्या जो हुआ वो समझ में नहीं आ रहा, थोड़ा ये समझा दो भाई साहब। इसके अलावा सीधे सीधे क्वेश्चन दो है, या तो कारण है या क्वेश्चन क्या है, परिणाम। अब भी आपके जो भी क्वेश्चन आएगा वो या तो होगा कारण या क्या होगा, परिणाम। होता क्या है, तीसरी से लेकर दसवीं क्लास तक जब ये क्वेश्चन आता कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के कारण बताइए, आप वापस लिखते अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के कारण निम्नलिखित है, फिर नीचे लिखते राजनीतिक कारण, सामाजिक कारण, आर्थिक कारण, ऐसे लिखते थे। लिखना अब भी एक ही है, सेम का सेम, आंसर में तो कोई भी चेंज नहीं। अब उसने क्वेश्चन चेंज कर दिया। पहले तो सीधा सीधा पूछता था अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के कारण बताइए, अब वो क्वेश्चन चेंज करता है, अब वो क्वेश्चन लिखता है चर्बी वाले कारतूसों ने अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह कर दिया। क्या लिख देगा, चर्बी वाले कारतूसों ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह कर दिया। जैसे मैं दो तीन चीजें बताता हूं, मैं लिखता हूं दो तीन चीजें। चर्बी वाले कारतूसों ने अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह को जन्म दिया, यह एक क्वेश्चन है। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति ने भारतीय सामाजिक ढांचे को बदल दिया। मैं भी समझा दूंगा, इंग्लिश में समझा दूंगा, एक बार सुन लो केवल आप। यह एक क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति एक सिपोई म्यूटिनी थी, सैनिक विद्रोह थी। तीन सवाल है, तीन लाइन, एक पहली लाइन क्या लिखी हुई है, चर्बी वाले कारतूसों ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह को जन्म। एक है सत्तावन की क्रांति भारतीय सामाजिक ढांचे को बदल देती है। एक क्वेश्चन है सत्तावन की क्रांति क्या थी, सैनिक। तो हम जब नई नई हिस्ट्री पढ़ने लगे, हम सब्जेक्ट वाली हिस्ट्री पढ़ते तब ऑप्शनल आया करते थे। दिलीप सर जब पढ़ाते तो सर कहते हैं भाई मॉडर्न में तीन प्रकार के सवाल आ सकते हैं, आइदर कॉजेज या रिजल्ट या उसका नेचर। या तो कारण पूछेंगे या परिणाम पूछेंगे या क्या पूछेंगे, प्रकृति।
पर यार वो सीधा सीधा नहीं लिखेंगे, वो ये नहीं लिखेंगे प्रकृति लिख, वो ये नहीं लिखेंगे कारण लिख, वो ये नहीं लिखेंगे परिणाम लिख। तो सर क्या करेंगे कि यार वो तो एक लाइन लिख देंगे। पहले तो तेरे को ये पता लगाना पड़ेगा कि एक कारण है, परिणाम है या प्रकृति है। ये पता चल जाए फिर तो वो तीसरी वाला आंसर ही लिखना है। पता चल गया कि कारण पूछ रहा है फिर तो लिख दे अपने, निम्नलिखित कारण है और सारे के सारे कारण उतार दे। पर पहले पता तो लगा ये है क्या, ये कारण है, परिणाम है या प्रकृति। ये सवाल है, पहला सवाल है कि चर्बी वाले कारतूसों ने, अब दूसरी एक बात और, कारण क्या होते हैं, परिणाम क्या होते हैं? किसी भी घटना से पहले होने वाली घटनाएं कारण है, किसी भी घटना के बाद में होने वाली घटनाएं परिणाम। सत्तावन से पहले जो जो हुआ कारण, सत्तावन के बाद में जो जो हुआ, आगे बात समझ, जो पहले हो रहा है वो तो छप्पन पचपन चौपन तिरपन जो भी हुआ है वो सारे के सारे क्या है कारण। अठावन उनसठ साठ इकसठ बासठ में जो भी हुआ वो क्या है उसका परिणाम। अब पहली लाइन पढ़ी कि चर्बी वाले कारतूसों ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति को जन्म दिया। ये तो नाम से पता चलता है जन्म दिया, इसका मतलब ये चीज पहले हो गई, पहले हो गई तो ये क्या है? तो सर ने कहा अब पहली बात तो ये इस क्वेश्चन को भूल जा तू, तूने पढ़ा कि चर्बी वाले कारतूसों ने सत्तावन की क्रांति को जन्म दिया, या चर्बी वाले कारतूसों का जो ग्रीड कार्ट्रिजेस थे उनकी वजह से सत्तावन की क्रांति स्टार्ट हुई। तो ये तो तेरे को समझ में आ गया कि क्वेश्चन में क्या पूछना चाहता है वो कारण। अब लिखना कैसे, दूसरा वो होता है। तब स्टूडेंट क्या करता है, जैसे ही आता है कि चर्बी वाले कारतूसों ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह को जन्म दिया, स्टूडेंट को सीधा कह दिया जाए कि लिख। जो स्टूडेंट लिखता है कि हाँ अठारह सौ सत्तावन से पहले अंग्रेज एक बंदूक यूज में लिया करते थे जिसका नाम था ब्राउन बेस। क्या नाम था? लेकिन अठारह सौ सत्तावन से ठीक पहले उन्होंने एक नई बंदूक यूज में लेनी शुरू कर दी थी जिसका नाम था एनफील्ड। और इस एनफील्ड बंदूक में कारतूसों को डालने से पहले मुंह से काटना पड़ता था और इन कारतूसों पर चर्बी लगी होती थी। ये चर्बी गाय तथा सुअर की थी और गाय तथा सुअर की चर्बी से हिंदू तथा इस्लाम धर्म को नुकसान पहुंच रहा था, क्योंकि हिंदू गाय को पवित्र मानते हैं तथा मुसलमान सुअर को अपवित्र मानते, तथा उन्हें लगता था कि इससे हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, तथा सैनिकों को लगा कि अंग्रेज हमें ईसाई बनाना चाहते हैं और सेना को ईसाई बना के पूरे भारत को ईसाई बनाना चाहते हैं, इसलिए सैनिकों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह। एक पैराग्राफ लिखता, फिर दूसरे पैराग्राफ में वापस लिखता कि हाँ निश्चित तौर पर यह बात सही है, चर्बी वाले कारतूसों की चर्बी वह चीज थी जिसने भारतीयों को विद्रोह करने के लिए मजबूर कर दिया। वह पहला सैनिक मंगल पांडे था जिसने चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग करने से मना कर दिया। कालांतर में मेरठ की छावनी के सैनिक भी चर्बी वाले कारतूसों के खिलाफ ही लड़ रहे थे। अन्य छावनियों के सैनिकों को भी चर्बी वाले कारतूसों से दिक्कत थी, इसलिए क्रांति हो गई थी। फिर एक पैराग्राफ और लिखता है, इसलिए हमें इस बात को स्वीकार करना पड़ेगा कि चर्बी वाले कारतूसों की चर्बी वह चीज थी जिसने भारत में सत्तावन की क्रांति को जन्म दे दिया। ऊपर से लेकर नीचे तक चर्बी चर्बी बिखेर देता है।
ये क्वेश्चन आंसर ये नहीं है, आंसर सिंपल है। जैसे ही पता चला कारण है, आप तो नीचे लिखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का एक कारण चर्बी वाला कारतूस था, लेकिन इतनी बड़ी क्रांति के लिए, इतनी बड़ी घटना के लिए केवल एक कारण को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। क्रांति के कारण कई अलग-अलग थे जो इस प्रकार है। वापस तीसरी वाला आंसर, राजनीतिक कारण, सामाजिक कारण, धार्मिक कारण, आर्थिक कारण, प्रशासनिक कारण, सांस्कृतिक कारण, जो जो आपको समझ में आए वो सारे। पर पहले पता लगा लिया जाए है क्या। यदि आप पता नहीं लगाते हो तो बाद में चर्बी बिखेर दोगे, वो नहीं होना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति ने भारतीय सामाजिक ढांचे को बदला है, तो पहले तो नहीं बदला होगा। सत्तावन की क्रांति ने, इसका मतलब बाद में सोशल स्ट्रक्चर जो है वो क्या हो गया आपका, चेंज, चेंज हो गया। इसका मतलब बाद में चेंज हुआ है, बाद में हुआ तो कारण है या परिणाम है। यदि पता नहीं चले तब तो स्टूडेंट वैसे लिखता है। हाँ, ये बात निश्चित तौर पर सही है कि क्रांति वह चीज थी जो किसी भी सिस्टम को हिला के रख देती, तो समाज बेचारा क्या चीज है, वो कैसे नहीं हिल जाएगा। क्रांति बड़े बड़े दरख्तों को उखाड़ देती है, तो उसने समाज को भी बदल के रख दिया था, और ऊपर से नीचे तक समाज समाज लिख देता है, आपको पुनः लिखना होता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की घटना भारतीय इतिहास का एक महत्वपूर्ण घटना है, जिसने न केवल हमारे सामाजिक ढांचे को बल्कि हमारी राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक सभी प्रकार की स्थितियों में बदलाव लाई थी। जिस बदलाव के बिंदु ये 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 हैं, सामाजिक में ये लाए, राजनीतिक में ये लाए। तो सर हमेशा समझाते कि वो पूछेगा एक, बताने हैं सारे। उसने खाली चर्बी वाले कारतूस एक कारण दिया है, तू सारे बता, तू खाली चर्बी वाले कारतूस तक सीमित मत रहना। उसने केवल सामाजिक ढांचा कहा है, तू सारे बता। अगला क्वेश्चन क्या है? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति एक सैनिक विद्रोह। अब यह न तो कारण की बात कर रहा ना परिणाम की, ये तो कह रहा है थी जब चल रही थी तब क्या थी, इसका मतलब नेचर है, इसका मतलब क्या है। अब अपने इस पे लिखना है कि भाई आप सैनिक विद्रोह मानते हो, इसको सामंतों का विद्रोह मानते हो, इसको धार्मिक विद्रोह मानते हो, इसको सांस्कृतिक मानते हो, वो सारी बात लिखनी। कुल मिलाकर कहने का मतलब ये कि पहले छोटी क्लासों में वो सीधा कहता था कारण बताइए, अब वो एक कारण देगा, बाकी पूछेगा। पहले पढ़ी मेरी बात, मैं अपने लिखेंगे वैसे ही जैसे तीसरी क्लास में लिखते थे वैसे ही लिखेंगे। मैं लिखवाऊंगा सत्तावन की क्रांति के कारण सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, अलग अलग आपको लिखवा दूंगा। पर जब आप मेंस में लिखोगे तब आप चेक करना कि आपको जो स्टेटमेंट दे रखा है वो क्या है, पहले उस स्टेटमेंट के बारे में समझाना है, फिर स्टेटमेंट को सम... पहले तो ये पता लगाना है कि कारण है या परिणाम। पता चला कारण है तो कौन सा कारण दे रखा है कि चर्बी वाले कारतूस दे रखा है, तो चर्बी वाले कारतूस को समझा दिया। चर्बी वाले कारतूस को समझाने के बाद में अन्य कारण इस प्रकार है, बाकी सारे लिख देना। हो सकता है चर्बी वाले कारतूस नहीं दे, मत कर दूं ये कार, ये दे दे। अठारह सौ सत्रह अठारह ईस्वी की संधियों ने सत्तावन की क्रांति करवा दी थी।
ये भी तो अगला दे सकता है। तो अपने को इसके बारे में लिखना पड़ जाएगा यार सत्रह अठारह वाली संधियों में ऐसी क्या बात थी कि क्रांति हो जाए, तो दो तीन लाइनें सत्रह अठारह की संधियों में बता देंगे, अभी लिखेंगे अपने, बाकी और लिखेंगे। पर भाई एक कारण इतनी बड़ी घटना के लिए जिम्मेदार नहीं हो सकता, उसके अन्य कारण भी। और फिर अन्य कारणों में आप जितनी डायमेंशन दे सकते हो उतना आंसर रिच है। एक स्टूडेंट है वो चर्बी वाले कारतूस में ऊपर से नीचे तक चर्बी वाले कारतूस लिख रहा है, पढ़ने वाले को लगता है कि यार इतना ही नहीं पता यार, सत्तावन की क्रांति जैसी घटना को एक कारण में सीमित कर रहा है। एक स्टूडेंट है वो इसमें तीन कारण लिख रहा है, एक स्टूडेंट है वो उसमें पांच लिख रहा है, एक इसमें वो सात लिख रहा है। नंबर उस अनुपात में मिल जाएंगे, जितना घी डालोगे उतना स्वाद है, सिंपल सी बात है। मेंस में ऐसा कभी नहीं होता कि आपको कोई जीरो नंबर दे दे, फैक्चुअल क्वेश्चन को छोड़ के। फैक्चुअल पंद्रह नंबर वाला हो सकता है, पंद्रह शब्दों वाला जो उसमें जरूर है कि आपको पूछा कुंभा के पिताजी का नाम बताया, आपने गलत लिख दिया, जीरो नंबर ही देगा। दस नंबर का कोई क्वेश्चन है, आप बहुत रेयर होगा कि आपको जीरो नंबर मिल गए। यह है कि अच्छा लिखा सात दे दिए, कम अच्छा लिखा पांच दिए, और कम लिखा तीन दिए, और कम दिया दो दिए, झूठा मोटा लीक लकोड़ी एक तो एक दिया, बंद कभी नहीं करता। अब ये आपके लक्षण है कि आप उसे कितने चुरा सकते हो, कितने ले सकते हो। आई बात समझ में? तो ये समझ में रहेगी बात। तो मेंस जब भी मॉडर्न का कोई क्वेश्चन करना हो तो सबसे पहले ये पता लगाना होता है कि कारण है, परिणाम है या क्या है, प्रकृति। इसका मतलब मॉडर्न में तीन प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। तो अब अपने भी पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे, सत्तावन की क्रांति के कारण, सत्तावन की क्रांति के परिणाम, सत्तावन की क्रांति की प्रकृति। पहले लिखो कारण।